जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, हाँ, तुम देना साथ मेरा। सर हम जानते हैं आप हमारा साथ जरूर दोगे। सर कौन सा टाइप पढ़ रहे हैं अभी? क्या है रे, कहाँ गया? इवेल्युएट और फाइंड वैल्यू ऑफ। ए इवेल्युएट मतलब क्या होता है रे? सर इवेल्युएट मतलब फाइंड वैल्यू ऑफ, आपने ही तो लिखा है। हाँ मैंने लिखा है इसलिए पता है ना। ओके, इवेल्युएट मतलब वैल्यू फाइंड करो, फाइंड द वैल्यू ऑफ, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है, या फिर इवेल्युएट ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है, और ये क्वेश्चन आ सकता है इस टाइप की, बराबर। हाँ ठीक है, तो यहाँ पर अच्छे से ध्यान देना है, कुछ चीज़ें छोटे से प्यारे से अच्छे से एक दो फॉर्मूली आ सकते हैं Logarithm की, जो कि बहुत ही आसान है। चलो देखो यहाँ पर ध्यान दो, चलो फाइंड द वैल्यू ऑफ, तो इसमें सबसे पहले ठीक है ये वाले क्वेश्चंस है हमारे। सबसे पहला क्वेश्चन लेता हूं मैं, log of 81, log of 81 to the base 3, ठीक है, log of 81 to the base 3। अब इसको मैं सॉल्व करूंगा, इसकी वैल्यू क्या आएगी हम फाइंड करेंगे। अब इसको ध्यान से देखो, आपको ऐसे पहले आंसर कैसे लिखना है, आंसर कैसे लिखना है, जो लिखा है वो जो क्वेश्चन है लिख लो। उसके बाद अब यहां पर क्या है, लॉग ऑफ 3 है, बेस क्या है इसका 3 है, बेस मतलब नीचे जो होता है वो बेस बोलते हैं उसको, बराबर। और ऊपर क्या है, लॉग ऑफ 81 है और बेस 3 है। अब इसका एक फॉर्मूला मैं मुझे पहले मुझे एक फॉर्मूला बताना है आपको, कौन सा फॉर्मूला है सर बताओ, चलो फटाफट यहाँ पर ध्यान दो। Log of a to the base a is equal to 1 होता है, log of a to the base a is equal to 1 होता है। तो इसका क्या फायदा सर हमको, इसका फायदा ये है, अगर ये 3 और इधर भी 3 आ जाए, फॉर्मूला क्या है, मैं फॉर्मूला यहां पर भी लिख ले रहा हूं, log a to the base a, या फिर बाद में हम फॉर्मूला जब यूज करेंगे तब लिखेंगे इसको। तो यहां पर बेस 3 है तो ऊपर भी बेस 3 आ जाए लॉग के आगे, तो कितना मजा आएगा। मैं डायरेक्टली उसको, तो 81 को मैं 3 के फॉर्म में लिख सकता हूं। कैसे, 3 रेस टू 3 के ऊपर क्या डाला तो 81 बन जाएगा। मतलब क्या सर, मतलब क्या, मतलब 3 के ऊपर, 3 के ऊपर तीन के ऊपर क्या लिखूं तो ये 81 बन जाएगा? क्वेश्चन मार्क है यार। तीन के ऊपर क्या लिखूं तो ये 81 बन जाएगा? आ, three raise to two nine होता है, three raise to three twenty seven होता है, three raise to twenty seven into three eighty one, three raise to four होता है sir. Okay, three raise to four होता है क्या? तो 81 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, three raise to four is equal to eighty one अगर होता है तो 81 को मैं थ्री रेस टू फोर लिख सकता हूँ, तो लिख लो। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ three raise to four to the base three. अब थोड़ी देर में पता चलेगा ऐसा क्यों किया, है ना। इज इक्वल टू, एक और फॉर्मूला है क्या सर? हाँ भाई फॉर्मूले तो है, फॉर्मूले तो है, है ना, फॉर्मूले तो है। कौन सा फॉर्मूला आने वाला है sir? Log of x raise to a is equal to a log x। अच्छा ये भी फॉर्मूला है क्या? इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब क्या है? अरे भाई जो ऊपर बैठा है वो सामने आता है, जो ऊपर बैठा है वो सामने आता है, जो ऊपर बैठा है वो सामने आता है, बस बात खत्म। जो ऊपर बैठा है वो सामने आता है, जो ऊपर बैठा है वो यहां पर आएगा, ठीक है। तो क्या बनेगा? ए लॉग एक्स। अब इसको ये फॉर्मूला यहां पर अप्लाई करो, जो ऊपर बैठा है फोर वो क्या आएगा? सामने आएगा। तो कैसे दिखेगा रे ये? तो कैसे दिखेगा? फोर, यहां पर लिखता हूं मैं four log three to the base three, ऊपर जो था उसको सामने लेके आया। अब मैं इसको ये फॉर्मूला यूज करूंगा, log of a to the base a is equal to one होता है। क्या बोलता है ये फॉर्मूला? यहां पर और यहां पर अगर सेम नंबर आ गया, सेम चीज रह गई, तो उसको वन लिख सकते हैं डायरेक्ट। मतलब ये देख log of three to the base three same आ गया ना, ये और ये सेम हो गया तो लॉग की वैल्यू वन होती है बाबा। तो फोर के पास क्या बचा? सिर्फ वन। तो फाइनल आंसर क्या हो गया मेरा? फाइनल आंसर क्या हो गया मेरा? Log of eighty one to the base three, four into one क्या होता है? फोर।
क्लियर? इतना आसान था। चलो सर और करके दिखाओ, फटाफट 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 करके दिखाओ सर। चलो करते हैं, है? दो नंबर का क्या है, log of 64 to the base 4। चलो हमको करना क्या होता है, यहाँ पर 4 है, यहाँ पर भी 4 लिखा, लेकिन 64 को 4 रेस टू क्या है, 4 का स्क्वायर 16, 16 का स्क्वायर 16, 4 into four into four, four into four into four, तीन बार 4 मतलब 64 होता है, मतलब 4 का क्यूब। 64 को मैंने क्या लिखा, 4 का क्यूब, क्योंकि 64 इज इक्वल टू 4 का क्यूब होता है, है? तो जैसे कि यहाँ पर किया, ऊपर वाला सामने आता है बाबा, ऊपर वाला कहाँ जाता है बाबा, सामने आता है बाबा, और यहाँ पर यहाँ और यहाँ पर सेम हो गया तो क्या होता है बाबा, 3 इंटू वन बचता है बाबा, ठीक है। तो finally log of 64 to the base 4 is equal to क्या बचा मेरा, 3। This is my final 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 answer. Clear? हाँ सर, बहुत ही ज़्यादा क्लियर हो गया, इसमें कुछ है नहीं ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन, बराबर। इसमें कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है क्या? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, ओके। तो चलो नेक्स्ट थर्ड क्या है, log of 27 to the base 81। ओहो सर ये तो डेंजर दिख रहा है, देख चल, इज इक्वल टू क्या कर सकता हूँ मैं, लॉग ऑफ, यहाँ पे तो 81 बेस मैंने एज इट इज लिखा, मुझे यहाँ पे भी 81 चाहिए, मुझे यहाँ पे भी 81 चाहिए। 27 की जगह पे आपने लिखा है 81, ऐसे तो नहीं चलेगा, 27 तो 81 थोड़ी होता है। तो 81 के ऊपर क्या डालूं ताकि वो 27 हो जाए? 81 रेस टू 27 कैसे होगा? ये चीटिंग है, ऐसा होता नहीं सर। मतलब आप क्या पढ़ाते हो, मतलब क्या हम सुनते हैं, मतलब कुछ भी पढ़ाओगे क्या? मतलब 87 रेस टू कुछ, मतलब ऐसा थोड़ी होता है, बड़े नंबर को रेस टू नहीं। रुक सुन, रुक रुक रुक, मैं जानता हूँ वहां तक अभी तक हमने सोचा नहीं, लेकिन हो सकता है क्या, थोड़ा सोचो। ये हो गया आम जिंदगी, नहीं हो सकता, ये आम जिंदगी है। अब आगे वाली जिंदगी, एडवांस जिंदगी, डर के आगे जीत है, बराबर, वो वाली जिंदगी, वो सोचो। 81 रेस टू क्या, हाँ ऐसा है क्या सर? 3 रेस टू 3 27 होता है, हमको पता है। 3 रेस टू 3, 3 का क्यूब, 3 का जो क्यूब है ये 27 होता है, हमको पता है।
तो 81 को 3 करते हैं, 81 को क्या करते हैं, 3, 81 रेस टू 1/4 करूंगा तो क्या हो जाएगा, 3 आएगा, क्योंकि 3 रेस टू 4 81 होता है, बराबर। ये कितना आया मेरा, 3 आया। अब 1/4 से 3 आया तो इनटू, इनटू इसको 27 बनना है आपको, 3 रेस टू ये पूरा क्या आया, 3, 3 रेस टू कितना 27 होता है, 3 रेस टू 3। तो पहले मैंने 81 को 3 बनाया, फिर 3 को 27 बनाया, तो 1/4 इंटू 3 क्या होता है, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ 3/4। आ, 27 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ 81 रेस टू 3/4, डाल के देखो कहीं भी, भी कैलकुलेटर में, बराबर हो गया। फिर ये ऊपर वाला सामने आता है, यहाँ तो फॉर्मूला है अपने पास, सो 3/4 log of 81 to the base 81, और हमको पता है यहाँ पर यहाँ पर सेम हो गया, तो कौन सा फॉर्मूला, ये ऊपर वाला हो गया। तो finally log of 27 to the base 81 is equal to कितना है अरे बाबा, log of 27 to the base 81 is equal to 3/4 आया, 3/4 आया, ठीक है, ओके। चलो फटाफट नेक्स्ट वाला करते हैं, फटाफट नेक्स्ट वाला करते हैं। एक ही बचा है अब, 4 नंबर का, log of 1 by 81 to the base 9। ठीक है, हमको क्या करना है, यहाँ पे 9 है तो यहाँ पे भी 9 चाहिए मेरे को, ठीक है। तो लॉग ऑफ यहाँ पे 9 और यहाँ पे भी 9 लिख के लेता हूँ। 9 रेस टू क्या 1 बाई एटी वन होगा सर? 9 रेस टू 2 81 होता है, 1 बाई एटी वन नहीं होता। सिर्फ 81 होता तो ठीक है, हम 9 का स्क्वायर कर देते थे यहाँ पर, 9 रेस टू 2, लेकिन ये 1 बाई एटी वन कैसे आएगा? हाँ, 9 रेस टू 2 अगर 81 होता है तो 9 रेस टू माइनस टू 1 बाई एटी वन होता है। कैसे? अरे बाबा यहाँ पे देख, तो इतना तो जानता है, क्या जानता है सर? हम वैसे कुछ नहीं जानते, आप बताया करो हमको। ये देख, One by nine raise to two, ये वन बाई एटी वन होता है, इतना तो जानता है। अब ये नाइन रेस टू टू को मैं ऊपर लेके जा सकता हूँ। अगर किसी भी चीज़ को ऊपर लेके जाते हैं, डिनोमिनेटर को ऊपर लेके जाते हैं, नीचे के नंबर को ऊपर लेके जाते हैं, तो उसका पावर का साइन चेंज होता है। तो वन बाई एटी वन को nine raise to minus two लिख सकता हूँ ना। <laughs> ऐसा ही क्या, ओके। चलो अब इसको आगे कैसे करेंगे, आगे का तो हमको पता है, ये सर सामने आ जाता है, minus two log of nine to the base nine. अब ये माइनस टू आप क्या लिखोगे, इंटू वन करोगे, और ये फाइनल आंसर इसका क्या आएगा, माइनस टू। क्लियर? इतना आसान है बाबा। सर सिर्फ सिर्फ और सिर्फ दो फॉर्मूले सीखे हैं सर, इस टाइप में सिर्फ दो फॉर्मूले का ज़रूरत पड़ा सर। एक तो ये है लॉग के आगे बेस और नंबर सेम होता है, ये दोनों सेम होता है तो उसको वन लिख सकते हैं, पहला फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला ये सीखा कि लॉग के आगे जो नंबर है उसके जो पावर होता है वो सामने आ जाता है, पावर कोएफिशिएंट बनता है। पावर क्या बनता है, कोएफिशिएंट बनता है, मतलब ऊपर का मैं सामने लिख सकता हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है लॉग की, ये दोनों भी, और आगे ये दो और आएंगे, बराबर, तो वो भी ध्यान में रखेंगे। बहुत आसान है, मुश्किल है क्या ध्यान में रखने में? जिसको मुश्किल लग रहा है भाई बंद करो ये, हाँ ये मतलब मुश्किल नहीं लगना चाहिए, हाँ बराबर, ठीक है, ओके। तो ये है ही नहीं मुश्किल, बराबर। अगर कुछ मुश्किल है तो हम उसको आसान बना देते हैं, इसलिए तो हम ये करते हैं सब, ठीक है। ओके सर, हम समझ रहे हैं, इसकी प्रैक्टिस हम करेंगे सर। इसको पहले लिख के लेंगे, फिर एक अलग नोटबुक बनाएंगे, उसमें फिर से हम बिना देख के लिखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, एक एक प्रॉब्लम पांच बार लिखेंगे, बराबर, पांच बार सॉल्व करेंगे एक एक प्रॉब्लम, इतना परफेक्ट करेंगे कि नींद में भी कोई पूछे भाई हम फटाफट फटाफट जवाब दे देंगे। मतलब रटने की बात नहीं कर रहा हूं मैं, रटना नहीं बोल रहा, लेकिन प्रैक्टिस इतनी करेंगे, इसके टाइप का कोई भी सवाल आ जाए, बराबर, प्रैक्टिस तो करना है भाई, करना पड़ेगा, क्योंकि आधा काम समझने से होता है और आधा काम बचा हुआ प्रैक्टिस से होता है। ये यहाँ पे समझेगा लेकिन ये ध्यान में भी रहना चाहिए कि नहीं, तो इसलिए प्रैक्टिस लगेगा, बराबर। सिर्फ देखने से ध्यान में रहता है क्या? नहीं सर नहीं, वैसा सिर्फ लगता है ध्यान में रह गया, लेकिन रहता नहीं, बाद में पता चलता है अभी ये तो मैं भूल गया, बराबर। इसलिए practice is very very important. हाँ भूलना नहीं, हाँ, बाद में बोलना नहीं, बाद में बोलना नहीं, बताया नहीं, ओके ठीक है। और दो सवाल है, फाइंड द वैल्यू ऑफ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एज इट इज़ दिखेगा भाई, थोड़ा सा नंबर वंबर चेंज हो सकता है, लेकिन मैं तो बोलता हूँ नाइन्टी परसेंट दिखेगा ही as it is, very important, ध्यान दो यहाँ पर, ठीक है सर, ध्यान देंगे। हाँ वो फॉर्मूले अब यहाँ पर आएंगे, कौन से दो फॉर्मूले मैं ऐड करने जा रहा हूँ ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में, और दो फॉर्मूले मैं ऐड करने जा रहा हूँ। सर कितना फॉर्मूला ऐड करोगे? अरे भाई फॉर्मूला तो करना पड़ेगा तेरे को रे, तेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है फॉर्मूला के बिना। तो पहला फॉर्मूला है हमारे पास पहला फॉर्मूला है हमारे पास log of a plus log of b is equal to log of a into b. Clear? हाँ सर, ये पहला। दूसरा log of a minus log of b is equals to log of a upon b, ये दूसरा फॉर्मूला। और पिछले वाले दो भी लिख लेता हूं यहाँ पर, log of, uh, x to the power a is equal to a log x, और चौथा formula log of a to the base a is equals to is equals to क्या होता है, वन। ठीक है, ये चार फॉर्मूले परफेक्टली ध्यान में रखना है, हाँ, परफेक्टली ध्यान में रखना है। मतलब ये चार फॉर्मूले क्या बोलता है आपको, बोलता क्या है, लॉग अलग अलग है और बीच में प्लस है तो एक साथ ए और बी को एक साथ करेंगे तो इनटू बनेगा, मतलब मल्टीप्लिकेशन होगा। अगर बीच में माइनस है तो डिवीजन होगा। और ये दोनों तो पता ही है, ऊपर वाला सामने आता है। क्या हो गया भाई इसको, ऊपर वाला कहाँ जाता है, सामने आता है। ठीक है, तो और लॉग अगर ये और ये चीज सेम होता है, इधर और इधर का नंबर ये सेम होता है, ये और ये, तो उसका वैल्यू क्या होता है, वन। ठीक है, ओके सर, समझ गए हम अच्छे से। अब इसको सॉल्व करते हैं फटाफट फटाफट फटाफट। ठीक है, सबसे पहले सर क्या करो आप यहाँ पर एक, ठीक, ओके ओके, चलो पाँच नंबर का सॉल्व करेंगे, बराबर। क्या है उसको एज इट इज पहले जब आप एग्जाम में जब आंसर पेपर आता है उस पर जब आंसर लिखते हो तब पहले क्वेश्चन को एज इट इज ऐसे लिखेंगे, log of two by three plus log of four by five, four by five minus log of आठ बाय पंद्रह, बराबर। जब जब दो लॉग के टर्म्स है और उसमें उसके बीच में प्लस दिख रहा है तब तब ये याद आना चाहिए। क्या बोलता है ये, बीच में प्लस है तो दोनों को एक साथ लेंगे तो मल्टीप्लिकेशन होगा, बराबर। तो बीच में यहाँ पर देखो ये दोनों को पकड़ते हैं सिर्फ, किसको पकड़ेंगे सबसे पहले, ये दोनों को पकड़ेंगे, ठीक है, ये दोनों को पकड़ो, log a plus log b क्या होता है, log a into b multiplication, बराबर। तो इसका मुझे क्या आएगा, log of two by three into multiplication ऐसे लिखेंगे, बराबर, into four by five minus, ये आगे वाला सर अभी के लिए मैं एज इट इज रख रहा हूँ, बराबर। तो ये दोनों का करो मल्टीप्लिकेशन, जब मल्टीप्लिकेशन होता है न्यूमरेटर तो ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे मल्टीप्लिकेशन होता है, बराबर। अगर कुछ कट हो सकता है तो कट करो, कुछ नहीं हो रहा अभी देखो थ्री बाय फोर कट नहीं होता है कुछ, बराबर। तो ठीक है, तो मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई कैसे करेंगे बाबा, यहाँ पर ध्यान दे बाबा, जिंदगी में बाबा, यहाँ पर ध्यान दे बाबा, बाबा बाई दोनों, बराबर, जेंट्स एंड लेडीज दोनों ध्यान दो यहाँ पर, मेल एंड फीमेल दोनों ध्यान दो आप, मतलब सब लोग ध्यान दो, ठीक। ये दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब क्या होगा मल्टीप्लिकेशन करने के बाद, और ये दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, ये ये इनका कुछ नहीं करेंगे भाई, बराबर। बीच में प्लस अगर होता तो बहुत चीज़ें बदल जाती हैं। इनटू के लिए क्या करेंगे, न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई और डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई। हाँ सर ये तो हमको पता है, अरे बहुत सारे लोग हैं जो गलती करते हैं रे, इसलिए बता रहा हूँ। Two into four eight, five into three पंद्रह, और ये आगे का क्या है सर, आठ बाय पंद्रह। अब तो सब लोगों को ये पता चला कि ये भी सेम टर्म आया, ये भी सेम टर्म है, सेम माइनस सेम जीरो होता है। कोई भी दो चीजें सेम दिख रही है और बीच में माइनस है, इक्वल है और बीच में क्या है, माइनस है, इक्वल चीजें हैं और बीच में माइनस है तो जीरो ही आता है उसका आंसर, बराबर। अगर ये नंबर्स अलग होते तो ये वाला फॉर्मूला माइनस वाला मैं यूज करता था, तो डायरेक्टली आप यहाँ पर जीरो लिख सकते हो। लेकिन सर आपने तो बोला था जब जब माइनस आएगा तब ये ध्यान में रखो, तो हमने अगर माइनस का फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ किया तो क्या होगा, अरे फिर भी जीरो आएगा, थोड़ा तेरा काम बढ़ेगा, बराबर। सर यहाँ पे भी जीरो लिखा वो तो हमको समझा, ठीक है। अगर हमने मान लो माइनस का फॉर्मूला यूज़ किया तो क्या होगा, चलो वो भी करके देखते हैं, फॉर्मूला यूज़ करके देखते हैं। सर ने बोला है जब माइनस होगा तब क्या होगा, डिवाइड होगा, बराबर। तो ये कैसे होगा, आठ बाय पंद्रह इंटू नीचे का नीचे वाला ऊपर आता है, बराबर। हमेशा डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर हमेशा न्यूमरेटर में आता है। अच्छा ऐसा होता है कि पता नहीं क्या तेरे को? हाँ पता है, पता है सर, सॉरी। ये देख रे बाबा, पंद्रह पंद्रह काट गया, आठ आठ काट गया, बराबर। क्या बचा, क्या बचा? इक्वल टू बचा लॉग ऑफ वन, और log one is always zero. यहाँ पर एक फॉर्मूला ऐड करते हैं, यहाँ पर एक फॉर्मूला ऐड करते हैं पाँच नंबर का, log one, log of one is equal to zero. Clear? Log of one is equal to zero, ये वाला फॉर्मूला भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। तो log one is always zero आ गया ना। वैसे भी ज़ीरो किया, यहाँ पे भी ज़ीरो किया तो चलेगा, और ऐसे भी किया तो चलेगा, ठीक है। ओके सर, समझ गए। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रॉब्लम सर, यहाँ पे लाइन मारते हैं और ये नेक्स्ट प्रॉब्लम मैं ले रहा हूँ। क्या है problem? One by log of six to the base three plus one by log of six to the base eight plus one by log of six to the base nine. Okay okay, यहाँ पर एक और फॉर्मूला आता है क्या सर? क्या क्या कर क्या रहे हो आप, क्या कर क्या रहे हो सर? यहाँ पर फॉर्मूला कौन सा आता है? एक और फॉर्मूला मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, log of, log of a to the base b, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ log of a upon log of b। Clear? तो लिख लो यहाँ पर, तो ये कैसे आएगा, log of six upon log of three plus यहाँ पर भी log of six upon log of eight, और यहाँ पर भी log of, sorry one है ना ऊपर, one upon log of six upon log of nine. Clear? अब जैसे कि मैंने बोला डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाता है, कैसे कैसे sir? One upon a by b is equals to b by a होता है, one upon a by b is equal to b by a होता है, क्योंकि डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाता है। क्लियर? ओके सर, समझ गए। तो कैसे होगा ये?
log of three upon log of six plus log of eight upon log of six plus log of nine upon log of six. सबका डिनोमिनेटर सेम है और बीच में प्लस है तो डिनोमिनेटर एक ही बार लिखते हैं। मतलब क्या सर, मतलब क्या, मतलब ये, मतलब ये, मतलब ये a by c plus b by c अगर होता है तो इसको मैं a plus b by c लिख सकता हूँ। मतलब क्या, डिनोमिनेटर सबका अगर सेम है तो एक ही बार लिखो उसको और न्यूमरेटर का एडिशन करो। मतलब क्या आएगा यहाँ पर, सबका डिनोमिनेटर सेम है तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, बीच में प्लस है ना। ओके, लॉग ऑफ सिक्स, तो ऊपर का होगा addition log three log eight plus log nine. और हमको एक चीज पता है सर, क्या पता है रे तेरे को, क्या पता है तेरे को, पता, इधर देख सर, बीच में प्लस होगा तो मल्टीप्लिकेशन होता है, बराबर। तो ये तीनों का मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं क्या? अरे तीन हो चार हो सबका मल्टीप्लिकेशन होगा, बराबर। तो कैसे होगा सर ये तो बताओ। तो यहाँ पर क्या होगा वो मैं तेरे को यहाँ पर बताता हूँ। तो लॉग ऑफ सबका मल्टीप्लिकेशन होगा three into eight into nine upon log of six which is equal to three into eight into nine कितना होता है रे बाबा, फटाफट करो रे। Eight into three twenty four, twenty four into nine कितना, दो सौ चालीस, दो, ट्वेंटी फोर इंटू नाइन दो सौ चालीस, दो सौ चालीस माइनस ट्वेंटी फोर, दो सौ सोलह। Log of two one six upon log of six, बराबर। तो ये क्या हो जाएगा मेरा, अब देख यहाँ पर भी अगर लॉग सिक्स आएगा तो कितना मज़ा आएगा, यहाँ पर भी अगर लॉग सिक्स आएगा तो कितना मज़ा आएगा। ये फॉर्मूले पहले लिख के ले लो, ये मैं मिटाने जा रहा हूँ क्योंकि मेरे को यहाँ पर जगह नहीं है इसलिए, बराबर। मिटाना तो पड़ेगा, ठीक है ना, मिटाना तो पड़ेगा। <clears throat> या फिर मैं ये, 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 ये यहाँ से ये मिटा रहा हूँ, ठीक है, ओके।
ठीक है, तो यहाँ से आगे मेरा क्या होगा, लॉग ऑफ 216 को मैं कैसे लिख सकता हूँ? अगर नीचे लॉग ऑफ 6 है तो ऊपर भी लॉग ऑफ 6 अगर आता तो मजा आता, लेकिन 216 को 6 टू दी क्या होता है, 216 is equal to 6 to the क्या, 6 का स्क्वायर 36, 36 इंटू 6 216, 6 का क्यूब। क्लियर? तो 6 का क्यूब जो होता है वो 216 होता है, तो लिख लो यहाँ पर 6 का क्यूब। तो 216, 216 को मैंने 6 का क्यूब लिख लिया, बराबर। तो हमको तो पता है सर ऊपर वाला सामने आता है, तो ये कैसे बना, 3 into log of 6 upon log of 6। ऊपर वाला सामने कैसे आया रे बाबा? सर कौन सा फॉर्मूला यूज किया, log x raise to a is equal to a of a into log x, ये वाला फॉर्मूला यूज किया सर, और ऊपर वाला सामने आ गया, बात खत्म, है ना? ये तो हमको पता है फॉर्मूला, आपने ही बताया, है ना? तो ये कट गया ना लॉग 6 लॉग 6, तो बचा क्या, 3 is the final answer. Clear? तो ये वाले सवाल ऐसे काफ़ी चांसेस आएँगे, बराबर, क्योंकि इसमें थोड़ा सा काम है ना भाई, थोड़ा सा दिमाग भी लगता है, थोड़ा सा काम भी है, थोड़े फॉर्मूले भी यूज होते हैं। तो ये वाले सवाल थोड़े सा दिमाग लगाने वाले बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको सॉल्व करो, ऐसे सवाल आपको एग्जाम में देखेंगे। ये वाला टाइप काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के सवाल आपको एग्जाम में दिखेंगे। हाँ, clear? Okay, as usual practice is very important, write it down very very carefully.